Hi guys, welcome to CMC IT program YouTube channel. दोस्तों आज के इस tutorial में हम सीखने वाले हैं कि किसी भी कंप्यूटर सिस्टम में MAC Address हम किस तरह फाइंड आउट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का tutorial. दोस्तों यहाँ से कर देते हैं क्लोज। दोस्तों बहुत मेथड से हम MAC Address को फाइंड आउट कर सकते हैं। सबसे फर्स्ट मेथड है, पहला मेथड, जब भी यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे कंट्रोल पैनल में जा सकते हैं और कंट्रोल पैनल में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो है कैटेगरी, यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको कैटेगरी में क्लिक करना है और यहाँ पे देख सकते हैं नेटवर्क एंड इंटरनेट, यहाँ पे view network status and task में क्लिक कर देना है। जब भी क्लिक करेंगे तो दोस्तों इस तरह का इंटरफेस हम पाएंगे और यहाँ पे दोस्तों जो है यहाँ पे कनेक्ट और डिसकनेक्ट यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है और यहाँ पे लोकल एरिया कनेक्शन। दोस्तों क्या करना है, यहाँ पे लोकल एरिया कनेक्शन में क्लिक करना है। जब भी क्लिक करेंगे तो local area connection status dialog box मौजूद होगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं डिटेल्स, सभी डिटेल्स में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बहुत सारे एड्रेस यहाँ पे दिए गए हैं दोस्तों, प्रोटोकॉल एड्रेस भी है और ये जो आप देख सकते हैं यहाँ पे फिजिकल एड्रेस जिसे MAC Address कहा जाता है, आप देख सकते हैं फिजिकल एड्रेस है जिसे MAC Address कहा जाता है। दोस्तों अब सबसे पहले हमें जानना होता है कि MAC Address होते क्या है दोस्तों। तो MAC address, MAC address, MAC का फुल फॉर्म होता है मीडिया एक्सेस कंट्रोल। दोस्तों ये एक आईपी एड्रेस की तरह एक यूनिक एड्रेस है जो कम्युनिकेशन के लिए, कम्युनिकेशन किसी भी डाटा और इन्फॉर्मेशन को एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस में कम्युनिकेशन के लिए हेल्प करते हैं। हर डिवाइस में एक MAC Address होते हैं और एक आईपी एड्रेस होते हैं। तो दोस्तों MAC Address जो होता है वो आपको जो मैन्युफैक्चर से जो एनआईसी कार्ड होते हैं, हर कंप्यूटर में नेटवर्क कनेक्शन के लिए एक एनआईसी डिवाइस जो होता है, फिजिकल डिवाइस, वो कनेक्शन क्या हुआ रहता है और वो डिवाइस से क्या होता है तो मैक मैन्युफैक्चर से MAC Address प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। दोस्तों ये एड्रेस फिक्स होता है, इसे हम चेंज नहीं कर सकते हैं। हालांकि जब भी जो एनआईसी कार्ड जो डैमेज होते हैं या वर्क नहीं करते हैं तो हम क्या करते हैं, एनआईसी कार्ड को चेंज कर देते हैं। उसी वक्त क्या होता है दोस्तों, MAC Address चेंज होता है, अदरवाइज इसे हम चेंज नहीं कर सकते हैं दोस्तों। ये एक फिजिकल एड्रेस है, ठीक है। तो चलिए हम नेक्स्ट मेथड से जानते हैं। बहुत सारे मेथड से दोस्तों MAC Address हम यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। उधर भी है नेक्स्ट मेथड है दोस्तों, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे जब भी सीएमडी टाइप करेंगे, सीएमडी टाइप करने के बाद यहाँ पे राइट क्लिक करना है और रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पे क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पे एस करेंगे और देख सकते हैं ये एडमिनिस्ट्रेटर मोड में ओपन हो चुका है। अब यहाँ पे एक गेट मैक नाम का कमांड है, जब भी टाइप करेंगे और इंटर डालेंगे। दोस्तों एक बात मैं जना दूँ, जब भी आप MAC Address आप जो फाइंड करना चाहते हैं, गेस्ट में नहीं लॉगिन करना है दोस्तों, हमें क्या करना है, स्टैंडर्ड में या एडमिनिस्ट्रेटर में लॉगिन करना है, ठीक है। इसके बाद जब भी कमांड प्रॉम्प्ट में आप ओपन करेंगे विंडो को, तो कमांड प्रॉम्प्ट को भी एडमिनिस्ट्रेटर जो है, एडमिनिस्ट्रेटर में आपको लॉगिन करना है, तब भी आप गेट मैक जो MAC Address शो हो सकता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे MAC Address आपको सीएमडी कमांड प्रॉम्प्ट के माध्यम से यहाँ पे ओपन हो चुका है। ये जो है दोस्तों ये गेट MAC Address है, ये MAC Address है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं कि one two three four five six, यहाँ पे सिक्स ऑक्टेट है। यहाँ पे मैं नोटपैड में एक बात जना दूँ कि यहाँ पे देख सकते हैं कि MAC address is a physical address है जो यूनिक है, ठीक है। जिस तरह आईपी एड्रेस यूनिक होते हैं, ये भी एक यूनिक एड्रेस होते हैं जो which makes communication between two networking device, दो दो नेटवर्किंग डिवाइस के बीच कम्युनिकेशन के लिए यूज किया जाता है। हर कंप्यूटर में दोस्तों दो एड्रेस होते हैं, एक आईपी एड्रेस होते हैं और एक MAC Address होते हैं। इसी के माध्यम से जितने सारे जो कम्युनिकेशन डिवाइसेज हैं, सब कम्युनिकेशन डिवाइसेज कहाँ पे कनेक्शन किया गया है, कितने डिवाइस कनेक्ट में है, सारा फिजिकल और लॉजिकल एड्रेस पता फाइंड आउट करने में हेल्प करते हैं। दोस्तों MAC Address का फुल फॉर्म होता है media access control. MAC address एक फिजिकल एड्रेस है, ठीक है, जो डिवाइस में फिक्स किया हुआ रहता है, इसे फिक्स एड्रेस भी कर सकते हैं। और इसका लेंथ जो है MAC Address का 48 बिट्स दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं कि one two three four five six, six sector है दोस्तों। अब पर जो ऑक्टेट है 6 ऑक्टेट है, पर ऑक्टेट आपको जो होता है 8 बिट्स होते हैं, तो एट सिक्स फोर्टी एट, मतलब एक MAC Address जो होते हैं 48 बिट्स का होता है, ठीक है। अब MAC Address जो प्रोवाइड होते हैं वो एनआईसी मैन्युफैक्चर से, आप जो जिस कंपनी का एनआईसी लेंगे, जिसे नेटवर्क एडाप्टर भी कहा जाता है, उसी कंपनी वो क्या करते हैं तो मैं वो करते हैं मैन्युफैक्चर MAC Address प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। It can not be change, इसे हम चेंज नहीं कर सकते हैं जब तक आपको जो एनआईसी कार्ड चेंज नहीं होगा तब तक MAC Address चेंज नहीं कर सकते हैं, ठीक है। और एक हार्डवेयर ओरिएंटेड डिवाइसेज है। तो अब तो समझ में आ गया होगा MAC Address क्या है दोस्तों, ठीक है। तो रेयर रेयरली केस में एक हज़ार, दस हज़ार, लाखों में समथिंग जो डिवाइस होते हैं जिसमें MAC Address में एनआईसी चेंज करना होता है तब MAC Address चेंज होते हैं। नॉर्मली आपको एनआईसी कार्ड क्या होते हैं, डैमेज नहीं होते हैं। तो आज का tutorial था जिसमें हमने सीखा कि किसी भी कंप्यूटर सिस्टम में MAC Address हम किस तरह इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। इसके साथ साथ आज का tutorial यहीं पर ख़त्म होता है और आप सबसे रिक्वेस्ट है कि यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, एक दूसरे के साथ SHARE करें और नई यूट्यूब वीडियो पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को SCRIBE करें। और किसी तरह का कोई प्रॉब्लम हो तो हमारे बहुत सोशल मीडियाज है, आप COMMENT कर सकते हैं ताकि सोल्यूशन कर सकूँ। धन्यवाद।